अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में बेल आइकन जरूर दबाएं, क्योंकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। नमस्कार दोस्तों, मैं इस्माइल अंसारी और आपका स्वागत है हमारे U P live hundred news पर। देश दुनिया की तमाम छोटी बड़ी खबरों के साथ बने रहिए सिर्फ U P live hundred news पर। चलिए बढ़ते खबरों की तरफ। बलात्कारी की पीड़ित युवती ने एस पी से लगाई गुहार, मामला हुआ दर्ज। बांदा जनपद के मारका थाना अंतर्गत रहने वाली एक युवती ने पुलिस अधीक्षक को प्रार्थना पत्र देकर कहा कि गांव के दबंग युवक ने उसके साथ गलत काम किया है। युवती ने बताया कि उसके पिता पंजाब में नौकरी करते थे। जब उसकी मां खेत गई हुई थी तो उसी दौरान दबंग युवक उसके घर में घुस गया और दरवाजा बंद कर लिया। विरोध करने के बाद मारपीट किया और उसके साथ दुष्कर्म की घटना का अंजाम दिया। युवती का आरोप था कि पुलिस ने पहले ही एफ I R दर्ज नहीं किया। एस पी के आदेश के बाद मामले को दर्ज किया गया है। बाय पीड़ित युवती बांदा से अनुराग तिवारी की रिपोर्ट।
मुड़वारा।
अच्छा ये बताओ क्या हुआ क्या है?
ये हमारे साथ बलात्कार हुआ है।
अच्छा, तो कौन थे, क्या कर रही थी तुम, कौन लोग थे?
और अरिजीत, मैं काम कर रही थी अपना, मेरी माँ धान काटने चली गई, पिता बाहर थे। मैंने अपना काम करती थी, अकेले सोचकर मेरे घर में घुस आया, अंदर से कुंडी बंद कर ली और कुंडी बंद करके फिर मेरे साथ मैं चिल्लाई जोर से, तो ये दो चार झापड़ मेरे मारा और मारकर मेरे मुंह बांध दिया दुपट्टा से।
फिर
मुंह बांध कर मुझे ज़मीन पर गिरा दिया और मेरे कपड़े उतार कर मेरे साथ बलात्कार किया है। सात आठ मिनट तक किया, इतने में मेरा भाई स्कूल से आ गया, वो दरवाजा उसका दरवाज़ा खुलाया।
इसके बाद
फिर रणजीत ने अपने दरवाज़ा खोलकर मेरे भाई को धमकी दिया, किसी से कहना नहीं, मैं तुझे मारूंगा। फिर साहब इतना धमकी देकर चला गया कि तुम I F R करोगे तो मैं तुझे जान से मार दूंगा।
फिर तो इसके बाद थाने गई थी तुम?
हाँ, हमने थाने गए थे।
क्या कह रहे थे दरोगा जी?
दरोगा जी तुम पचास लाख हज़ार रुपये ले लो, सुलह हो जाओ।
कौन कह रहा था ये?
दरोगा
अच्छा, दरोगा जी कह रहे थे। क्या नाम है दरोगा जी का?
हाँ, नाम ना।
फिर इसके बाद क्या हुआ?
फिर हमने कहा कि हम नहीं सुलह होंगे, हमारे साथ बलात्कार हुआ, हम सुलह नहीं होंगे।
फिर इसके बाद आरोपी गिरफ्तार किया या नहीं किया अभी तक?
नहीं किया।
नहीं किया। तो आज कहाँ आई थी तुम?
बांदा
किसके पास?
एस पी साहब।
मुलाकात हुई?
हाँ,
क्या कह रहे हैं वो?
और ठीक कह रहे हैं कि वो करेंगे।
जाइए, कार्रवाई करेंगे।
हाँ।
नमस्कार, आप देख रहे हैं U P live hundred news. शुरुआत करते हैं इस वक्त की बड़ी खबरों से। ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की मीटिंग हुई संपन्न। आज दिनांक छह बारह दो हजार उन्नीस को शुक्रवार को जनाब शौकत अली साहब प्रदेश अध्यक्ष लखनऊ और जनाब मिर्जा समीम बेगम साहब जिला अध्यक्ष bahraich के आदेश पर विधानसभा दो सौ नब्बे श्रावस्ती में ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की ब्लॉक अध्यक्ष जनाब फैयाज अहमद की तरफ से सदस्य अभियान चलाया गया, जिसमें लगभग तीन सौ से ज्यादा लोगों ने सपा, बसपा, कांग्रेस व अन्य पार्टी को छोड़कर ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन में शामिल हुए। रिहान अहमद सिद्दीकी, कार्यकर्ता एम I am Tanveer Khan और पार्टी के कुछ कार्यकर्ता भी मौजूद रहे। सफीक खान की रिपोर्ट। नमस्कार, आप देख रहे हैं U P live hundred news. शुरुआत करते हैं इस वक्त की बड़ी खबरों से। भाजपा युवा मोर्चा के कार्यकर्ताओं में मिले जिलाधिकारी से। जनपद में भाजपा युवा मोर्चा के पदाधिकारी व कार्यकर्ताओं ने जिलाधिकारी से मिलकर कहा कि भाजपा सरकार अन्न पदार्थ प्रथा को लेकर पूरी तरीके से कार्य कर रही है, मगर वहीं जिला प्रशासन के उदासीनता चलते यहां के किसान अन्य जानवरों को लेकर रात भर खेत में रहना पड़ता है, जबकि सरकार के द्वारा हर जगह गौशाला खुलवाया गया, जो उसके बाद भी ग्राम प्रधान के द्वारा अन्य जानवरों को तरह कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है, मगर कहीं न कहीं इस पर जिला प्रशासन की बड़ी लापरवाही है। बाइट अमित, भाजपा युवा मोर्चा, दिवेश सिंह, बांदा से अनुराग तिवारी की रिपोर्ट।
जी भैया, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम सुनील कुमार शुक्ला है।
कहाँ से आए हैं आप लोग?
मैं सहवा का रहने वाला हूँ। इस समय वर्तमान में मैं संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय में।
किन समस्याओं को लेकर के आप आए हैं?
समस्या हमारी सबसे बड़ी समस्या तो सबको मालूम है, ये गौ गौ हत्या। पहली बात, कटीले तारों से गायों की हत्या हो रही है, उसमें किसानों का दोष नहीं है, सरकार टोटल इसकी जिम्मेदार है। और दूसरी बात ये है, ग्राम स्तर पर जितने भी पता नहीं गौशाला के रुपया जाता है, कहाँ जाता है, किसके पास जाता है, हम लोगों को आज तक पता नहीं। वहाँ की सीधा जांच कराई जाए और जो गौशाला ऐसे पड़ी हैं उनको तत्काल प्रभाव से शुरू करके जितनी गाय घूम रही हैं उनको उन गौशाला में सुरक्षित किया जाए, ताकि उनकी हत्या भी बंद हो और किसान भी इससे अपनी फसल सुरक्षा रख सकें।
अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में बेल आइकन जरूर दबाएं, क्योंकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।
जल्द आ रहा है U P live hundred news twenty four seven खबर आप तक।